तो दोस्तों एक ही साथी था मेरा और अब वो भी चला गया। और वो साथी कौन है ये तो आप लोगों को पता ही है, क्योंकि वही तो इस टाइम का सबसे बड़ा अपडेट है कि इंडियन गवर्नमेंट ने कर दिया है फ्री फायर को बैन, और यही मेरा साथी था। और सिर्फ फ्री फायर ही नहीं, इसके साथ और भी 53 अदर्स ऐप्स को भी इंडियन गवर्नमेंट ने कर दिया है बैन। लेकिन ये क्यों हुआ? क्योंकि अभी तक तो pubg ban हो गया था, जिस गम से हम उबर नहीं पाए और pubg नया बनकर वापस आए, उस खुशी को हम अपना नहीं पाए। इसी के बीच में एक और बुरा अपडेट आ गया कि फ्री फायर हो चुका है बैन। लेकिन ये क्यों हुआ? क्योंकि ये बहुत बुरी न्यूज़ है हम फ्री फायर यूजर्स के लिए, और जो फ्री फायर लवर्स है उनके लिए तो सबसे बड़ी न्यूज़ है, जो लोग फ्री फायर के बिना रह नहीं सकते। मैं तो रह सकता हूँ, लेकिन बहुत लोग रह नहीं सकते, तो उनके लिए ये बहुत बुरा न्यूज़ है। और इससे पहले इंडियन गवर्नमेंट ने और भी बहुत सारे ऐप्स को बैन किया है, जिसमें है PUBG, TikTok, UC browser, clean master और भी बहुत सारे ऐप्स जिसको इंडियन गवर्नमेंट ने बैन किया है पहले, और अब फ्री फायर को भी बैन कर दिया है, जो बहुत बुरी न्यूज़ है जो फ्री फायर लवर्स है उनके लिए। और अभी तक टोटल 278 ऐप्स को इंडियन गवर्नमेंट ने बैन किया है 2020, 2021 और 2022 को मिलाकर टोटल 278 ऐप्स को इंडियन गवर्नमेंट ने बैन किया है। लेकिन रीजन क्या है जिसके वजह से इन ऐप्स को बैन किया गया है? तो दोस्तों रीजन बहुत बड़ा है, और इसी वजह से इस टाइम अगर आप प्ले स्टोर या फिर ऐप स्टोर, इन दोनों साइट में से किसी भी साइट पर ये जो ऐप्स है, इन 53 ऐप्स में से किसी भी ऐप को अगर आप सर्च करते हो तो आपको वो ऐप नहीं मिलेंगे। और आप इस साइट पर देख भी सकते हैं कि मैंने फ्री फायर को सर्च किया है लेकिन वो मुझे मिल नहीं रहा है। हाँ, फिलहाल अभी तक फ्री फायर मैक्स, ये जो नया वर्जन है फ्री फायर का, ये अभी तक अवेलेबल है, लेकिन ये कब तक रहेगा ये तो मैं नहीं कह सकता। और ऑलरेडी जिन लोगों के मोबाइल में फ्री फायर डाउनलोडेड है वो अगर अभी तक खेल पा रहे हैं तो वो लोग कब तक खेल पाएंगे ये भी मैं नहीं कह सकता, क्योंकि हो सकता है कि कुछ ही दिनों में उनके जो सर्वर्स है वो डिस्कनेक्टेड हो जाए और वो लोग फ्री फायर गेम को और कभी प्ले नहीं कर पाए, ऐसा हो सकता है। लेकिन ये किस लिए हो रहा है, इसका रीज़न क्या है? तो दोस्तों रीज़न बहुत बड़ा है, और अगर वो रीज़न सच है, ठीक है, वो अगर सही है, तो मैं इंडियन गवर्नमेंट के साथ रहूंगा कि इन सारे ऐप्स को बैन कर दिया जाए, अगर वो रीज़न सच है तो। लेकिन वो रीज़न है क्या? तो दोस्तों वो रीज़न है प्राइवेसी। हाँ दोस्तों, प्राइवेसी, क्योंकि इंडियन गवर्नमेंट का कहना है कि ये सारे जो 54 ऐप्स है, ये सारे ऐप्स हमारे डेटा को चुरा कर सेंड कर रहे हैं चाइना में, जिसकी वजह से इंडियन गवर्नमेंट ने इन ऐप्स के ऊपर बैन लगाया है। और अगर ये सच है तो मैं चाहूंगा कि इन ऐप्स को पूरी तरीके से परमानेंटली बैन कर दिया जाए इंडिया से, क्योंकि अभी तक तो इन ऐप्स को पूरी तरीके से बैन नहीं किया गया है। ये फिलहाल टेम्पररी बैन है जिसको वापस लाया जा सकता है। अगर ये जो रीज़न है ये अगर सच नहीं होता है तो ये सारे ऐप्स वापस आ जाएंगे, लेकिन अगर ये रीज़न सच होते हैं तो ये ऐप्स कभी भी वापस नहीं आएंगे, और इसी वजह से फिलहाल इन ऐप्स के ऊपर टेम्पररी बैन है।
और इंडियन गवर्नमेंट का कहना यही है कि ये सारे जो ऐप्स है, ये हमारे डेटा को चुरा रहे हैं, हमारे सेंसिटिव डेटा को चुरा कर चाइना सेंड कर रहे हैं, जिसका बाद में मिसयूज किया जा सकता है। और इसी वजह से इंडियन गवर्नमेंट ने ये सारे जो ऐप्स है, इसके ऊपर बैन लगाया है। और ये अगर सच है तो मैं तो इंडियन गवर्नमेंट का साथ ही दूंगा। और इंडियन गवर्नमेंट का कहना यह भी है कि ये सारे जो ऐप्स है, ये चाइनीज ऐप है। लेकिन इसी जगह पर आ जाता है सबसे बड़ा क्वेश्चन। क्या क्वेश्चन? कि बाकी 53 ऐप्स को तो बाहर में जाने दो, लेकिन जो फ्री फायर है उसको कैसे बैन किया गया है? क्योंकि वो तो चाइना पे बना ही नहीं है, वो चाइनीज ऐप है ही नहीं, तो उसको बैन क्यों किया गया? वो तो सिंगापुर में बना है, सी कंपनी लिमिटेड ने उसको बना है, वो तो चाइना का है ही नहीं, तो उसको बैन क्यों किया गया? तो दोस्तों अगर इस टाइम आपने फ्री फायर के ऊपर थोड़ा सा ज़्यादा रिसर्च किया है तो आपको पता होगा कि फ्री फायर मतलब गरेना के जो को फाउंडर है वो एक चाइनीज़ ओरिजिन है, जो चाइना में पैदा हुए लेकिन उन्होंने बाद में सिंगापुर में शिफ्ट हो गए, ठीक है। तो इस टाइम इन दोनों के बीच में कुछ लिंक हो सकता है जो गवर्नमेंट का कहना है, लेकिन इसको ऊपर मुझे पूरी तरीके से विश्वास नहीं है, जिसकी वजह से इसको साइड में रखकर मेन बात ये होता है कि ये जो फ्री फायर ऐप है, मतलब ये सारे जो ऐप है, जो हमारा डेटा है वो उस डेटा को चाइना में सेंड करे है, वो किसी भी सोर्स की वजह से क्यों ना हो, और इसी वजह से इन ऐप्स को डिलीट किया गया है। लेकिन इसी टाइम एक और क्वेश्चन आ जाता है कि इन ऐप्स को कंफर्म किसने किया कि ये सारे जो ऐप्स हैं, ये सारे ऐप्स जो डेटा है वो चुरा कर चाइना सेंड करे हैं। तो दोस्तों इसको कंफर्म किया है हमारे गवर्नमेंट के Ministry of Electronics and Information Technology group, मतलब M E I T Y। ये जो ग्रुप है इन्होंने ये कंफर्म किया है कि ये सारे जो ऐप्स है, ये सारे ऐप्स हमारा डेटा को चुराते हैं और चाइना सेंड करते हैं, जिस वजह से इनके ऊपर बैन लगाया जा रहा है। और इस ग्रुप ने ही गूगल और एप्पल को कहकर इन सारे ऐप को बैन करवाया है, उनके साइड से इन सारे ऐप को रिमूव करवाया है इंडिया के लिए। और मेन रीजन यही है कि ये सारे जो ऐप्स है ये हमारे डेटा को चुरा कर चाइना सेंड कर रही है, जिसकी वजह से इंडियन गवर्नमेंट इस ऐप के ऊपर बैन लगा रहा है, मतलब इन सारे ऐप्स के ऊपर बैन लगा रहा है। और ऐप्स बहुत बड़े बड़े ऐप्स हैं, इनमें बहुत वायरल ऐप्स भी है जिनको बहुत लोग यूज करते हैं। सो मैं आप लोगों को कुछ ऐप्स के नाम भी बता देता हूँ, जैसे कि फ्री फायर जो बहुत लोग यूज करते हैं, मिलियन डाउनलोड है इसके। और उसके बाद बात करें तो ऐप लॉक, इसका भी मिलियन डाउनलोड्स है, बहुत लोग इसको यूज करते हैं। फिर वीवा क्रिएटर, इस ऐप को भी बहुत लोग यूज करते हैं, लेकिन मैं इसको यूज नहीं करता, लेकिन बहुत लोग इसको यूज करते हैं। सो ऐसे और भी कुछ ऐप्स है जिन ऐप्स को बहुत लोग यूज करते हैं, जो वायरल ऐप्स है, जिनको मिलियंस में डाउनलोड है। और इनमें से कुछ ऐप्स ऐसे हैं जो बहुत ही घटिया ऐप है, जो बने ही है डेटा चुराने के लिए। सो इनमें कुछ ऐसे भी ऐप है, कुछ अच्छे भी ऐप है, लेकिन इन सारे ऐप के ऊपर ही आरोप है कि ये सारे ऐप ही हमारे डेटा को चुराते हैं, जिस वजह से इन सारे ऐप्स को, को बैन किया जा रहा है। और इन सारे ऐप्स का नाम तो मैं आप लोगों को नहीं बता सकता, जिसकी वजह से मैंने आप लोगों को सामने लिस्ट दे दिया है जिसको आप देख सकते हैं। और यही 54 ऐप्स है जिनको कल डिलीट कर दिया गया है, मतलब बैन कर दिया गया है हमारे इंडिया से।
और इंडियन गवर्नमेंट ने इन ऐप्स के ऊपर जो आरोप लगाया है वो अगर सच होता है तो मैं इंडियन गवर्नमेंट के साथ पूरी तरीके से सहमत हूँ कि इन ऐप्स को पूरी तरीके से बैन कर दिया जाए इंडिया से, क्योंकि हमें ऐसा कोई ऐप नहीं चाहिए जो हमारे डेटा को चोरी करे, जो हमारे प्राइवेसी को लीक करे। तो दोस्तों आपको ये जो रीज़न है ये क्या सच लगता है या फिर झूठ, ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, ताकि मुझे भी पता चल सके कि आप लोग क्या सोच रहे हो। इसलिए कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है और थोड़ा सा भी इंफॉर्मेटिव लगा है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना, ताकि आपके दोस्त को भी थोड़ा सा मदद मिल सके। और अगर हमारे चैनल में न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन बटन को प्रेस करना, ताकि ऐसे जो इंटरेस्टिंग वीडियोज़ है उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सुखी रहिए, स्वस्थ रहिए। और अब क्या करूँ, फ्री फायर तो चला गया, फिर से पबजी पर शिफ्ट होना पड़ेगा।